ये गाइज वेलकम बैक टू टेक एक्षिन इस दिव्यांश और वाचिंग सीरीज पॉर पार्ट शिक्स दिस दा हिंदी वर्जन तो मैं हिंदी में बत करता हूं इस वीडियो में आप सिखेंगे न्यूटरल स्टेटजी शॉर्ट कॉल बटरफ्लाय कैसे अपलाय करते हैं बैंक निफ्टी के ओपर या फिर कोई भी स्टॉक्स जो आप ट्रेट करते हो उसके ओपर अगर आपने इससे पहले वाले वीडियो नहीं देखे हैं इससे पहले वा सिरीज 2, सिरीज 3, तीनों को देखिए तब ही आपको आपसेन स्टेटजी पूरी आएगी ऐसे बीज बीच में से देखने से आपको नहीं आएगी तो मैंने अपने चैनल पर प्लेडिस्ट बना दी है आप वहां पर जाईएगा सिरीज 1 से सुरू करिएगा और सिरीज फिर दीमे दीमे बेसिक सिखाया है फिर एडवांस सिखाया है फिर कॉंप्लेक्स लवल की स्टेटजी और अब आ गया है न्यूटल स्टेजी पर तो विदाउट वेस्टिं टाइम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो के साथ तो यह नूटल स्टेजी शौट कॉल बटरफ्लाई है इसमें आपका व्यूपॉंट क्या होना चाहिए व्यूपॉंट आपको होना चाहिए sideways to bullish sideways to bullish जैसा कि इसमें लिख रखा है neutral on bank nifty direction and bullish on volatility volatility में आपको bullish होना चाहिए लब जो volatility होती है price का up down up down करते करते हो उसको up जाना चाहिए और bank nifty की direction neutral होनी चाहिए तब आप ये strategy apply कर सकते हो और strategy है buy two ATM call sell one ATM call sell one ATM call ये तीन चीज़े आपको करनी है एक दो ATM call खरीने है एक ATM call एक ATM call सेल करना है ये होता है short call butterfly के अंदर इसमें risk कितना है limited to difference between adjacent stack price minus net premium received limited है और reward कितना है limited limited to net premium received जो आपको net premium received होगा वो आपका reward है break in point अपर break in point is higher strike price minus net premium and lower strike price lower BEP lower strike price plus net premium अब plus minus में confused मत हो जाएगा जब अपर BEP की बात करेगा तो हमें minus करना है जब lower BEP की बात करेगा तो हमें plus करना है net premium को मैक्स प्रॉफिट कब होगा जब all option exercised and all options not exercised देखें आगई रेफरेंस वाली बात reference in a sense that मैंने series 1 series 1 के सारे parts में बताया हुआ है कि option exercised मतलब क्या होता है अब आपको देखना पड़ेगा series 1 series 1 में series 1 आप देख क्या होगे तो option exercised not exercised का क्या मतलब होता है यह आप अपने आप समझ जाओगे loss when item call exercised other options not exercised okay यह सारे points आपको हमेचा note down करके रखने है अगर आपको यह चीज़ सीखना है तो आपको note down करके रखना है और आगे दिखाते हैं कि एक example लेके बताते हैं buy two ATM call sell one item call sell one otm call okay तो माल लेते हैं कि हमने एक contract लिया of 25 quantity bank nifty का जिसका spot price है 8,900 तो हमने buy ATM call strike price दो बार खरीदा 8,900 का तो हमारा call premium 2 से multiply हो जाएगा उसके बाद हमने ITM call strike price बेच दी बेच दी तो sell जो premium होगा वो हमको मिलेगा 500 का उसका sell otm call strike price 9,100 call premium 200 वो भी हमको मिलेगा तो net premium जो हमें हमारा बनेगा वो net premium उसको हम उससे हम निकालेंगे break in point upper break in point यह आप लोग का homework है निकाल निकाल लिएगा और अगर कुछ नहीं समझ में आता है तो comment box में पूछिएगा अपर break in point और lower break in point के अगर बीच में रहता है तो हमें loss हो सकता है उसके उपर जाए या नीचे जाए हमें profit होगा अगर उपर भी जाता है तो हमें 2500 यानी 2500 का profit होगा और नीचे भी जाता है तो 2500 का profit होगा limited profit होगा limited loss होगा यह आप graph देख सकते हो कि कैसे सब लोग कैसे जो हम जो हमने यह जो blue line है यह net payoff है और सब एक दूसरे को काट रही है काट रही है in essence एक दूसरे को cross over करती है और हमारा net profit बनके आ जाता है यह बहुती safe side strategy है लेकिन इसमें profit तभी होगे जब आपको chart reading अच्छे से आता होगा अगर आपको chart reading नहीं आती है तो मेरा chart reading अच्छे से आपको देखना चाहिए तो blue line हमारा one ITM call sold है two red line हमारा two ATM call brought है green line हमारा one OTM call sold है और blue line net payoff है इसे के साथ हमारा video खतम होता है See ya have a good day happy treating and this is Divyant signing off